Radha रानी ने प्यार किया krishna से और शादी करी अभिमन्यु से, krishna ने प्यार किया radha से और शादी करी रुक्मणी जी से। ऐसा क्यों? ये क्या चल रहा है? इसकी क्या जरूरत थी? तो हमारे जो आचार्य हैं उन्होंने अलग अलग जगह पर अलग अलग तरीके से जो है इसके बारे में हमको समझाने का प्रयास किया है। कई सारे आंसर मैंने सुने हैं और मैंने चार मेन पॉइंट यहाँ पे निकाले हैं जो मुझे लगता है कि मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो उन दोनों की शादी हुई थी। जी हाँ, radha और krishna की शादी हुई थी भांडीर वन में। तो जिन लोगों के दिल में आग लगी हुई है कि उन दोनों की शादी क्यों नहीं हुई, तो आप अपनी आग को शांत कर सकते हैं, अपने मन को शांत कर सकते हैं। उन दोनों की शादी हुई थी। जो भांडीर वन है वो ब्रजमंडल भूमि में ही एक वन है। अगर आप मेरा स्क्रीन यहाँ पे देखें तो मैं आपको दिखाता हूँ, जो हमारा ब्रजमंडल है उसमें बारह अलग अलग वन हैं। जैसे महावन है, काम्य वन है, मधुवन है, ताल वन है, वृंदावन है। वृंदावन तो बहुत फेमस है, हम सब लोग जानते ही हैं। इसी तरह से भांडीर वन करके भी वहाँ पे एक वन है। तो भांडीर वन में इन दोनों की शादी हुई थी। बहुत फेमस वन है ये भी। अगर आप गूगल करेंगे इसके बारे में, फॉर एग्जांपल आप देखिए, मैंने यहाँ पे अपने स्क्रीन पे गूगल करा है भांडीर वन, तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि यहाँ पे ये स्थली है श्री श्री radha krishna युगल का विवाह स्थल। ठीक है, तो यहाँ पे जो है इनका स्थल हुआ, इनका विवाह हुआ था। और अगर आप देखें तो ये एक पेड़ है, बहुत बड़ा पेड़ है। एक्चुअली कई सारे पेड़ नीचे, मतलब जड़ एक है लेकिन अब उसके कई सारे पेड़ निकल के आ गए हैं। यही वो स्थान है जहाँ पे इन दोनों का विवाह हुआ था। बहुत शांत जगह है, बहुत अच्छी जगह है। मैं अभी दो साल पहले यहाँ पर गया था। आप आराम से बैठ के यहाँ पे जप कीजिए, बहुत आनंद आता है, बहुत शांति है और बहुत अच्छा लगता है यहाँ पर जाके। और आप देखेंगे कि ये एग्जैक्टली वो जगह है जहाँ पे radha और krishna की शादी हुई थी। स्वयं ब्रह्मा जी ने शादी को कराया था। इसलिए अगर आप देखें यहाँ पे डिटीज जो हैं, आप देखिए बीच में ब्रह्मा जी हैं जो radha और krishna की जो है शादी करा रहे हैं, है ना। तो ऐसा नहीं है कि इनकी कभी शादी नहीं हुई, इनकी शादी इस भूमंडल पे भी हुई थी और हर बार उनकी लीला जब होती है तो आ, उनकी शादी होती है। तो पहली बात तो शादी हुई थी। दूसरी बात, radha रानी का विवाह जो है वो अभिमन्यु से हुआ था। ये जो अभिमन्यु है वो अर्जुन के पुत्र वाले अभिमन्यु नहीं है, ये अलग अभिमन्यु है। ठीक है, अभिमन्यु बेसिकली krishna के ही एक्सपेंशन है, तो उनके साथ इनका विवाह हुआ था। अब बात यह है कि जरूरत क्या थी, जरूरत क्या थी किसी और के साथ विवाह करने की? जरूरत की सीधा radha और krishna का ही विवाह हो जाता, बात खत्म हो जाती, इतने प्रश्न उठने की जरूरत ही नहीं पड़ती। ऐसा क्यों हुआ? देखिए, जब radha और krishna अपनी लीलाएं करते हैं तो उसमें बहुत सारे अलग अलग रस होते हैं। अगर हम इस तरीके से प्रश्न उठाएंगे तो हजारों प्रश्न उठ सकते हैं कि भगवान को माँ बाप की ही क्या ज़रूरत है, भगवान को शादी करने की भी क्या ज़रूरत है, हैं? तो यशोदा मैया का रोल ख़त्म हो गया, प्रेमिका, ऐसा नहीं है। भगवान जो है बहुत अलग अलग रसों का आस्वादन करते हैं। आप सोचिए कि अगर एक कोई फिल्म बने, उस फिल्म में एक हीरो है, एक हीरोइन है, सब कुछ अच्छा चल रहा है, वो दोनों प्यार करते हैं, बाद में उनकी शादी हो जाती है, आपको लगता है कोई इस मूवी को देखने जाएगा? फ्लॉप मूवी हो जाएगी, मज़ा नहीं आया, कुछ स्ट्रगल नहीं हुआ, हाँ, कुछ ऐसा नहीं हुआ कि वो दोनों कुछ अलग हो रहे हैं, मुश्किलें हैं, और फिर वो किस तरीके से प्यार साबित कैसे होगा अगर मुश्किलें नहीं होंगी तो। हाँ, तो इस तरह से हम देखते हैं कि किस तरह से अलग अलग डिफ़िकल्टीज़ के बाद, स्ट्रगल के बाद, रोड ब्लॉक के बाद कैसे वो अंतिम में आपस में मिलते हैं और फिर सब लोग एकदम खुश हो जाते हैं। तो इसी तरह भगवान कृष्ण की जो लीलाएं हैं उसमें भी अलग अलग रस होते हैं। उसमें एक रस होता है परकीय भाव। परकीय भाव का मतलब है कि जब radha और कृष्ण दोनों अलग हो जाते हैं, अब वो कैसे मिलेंगे, वो कैसे छुप छुप के मिलेंगे, कृष्ण कैसे छुप के जो है मिलने जा रहे हैं radha से, radha कैसे छुप के मिलने जा रही हैं, कैसे उनके मैसेंजर आ रहे हैं, कभी वो लेटर लिख रहे हैं, कभी वहाँ से जो है पैरट एक तोता आके उनको मैसेज दे रहा है। तो इस भाव को महसूस करने के लिए कि जब दो प्रेमी अलग होते हैं तो जो विरह होता है, विरह की जो आग जलती है कि मैं मिलना चाहता हूँ, मिल पा नहीं रहा हूँ, मिल सकता नहीं हूँ, उस भाव में कैसा लगता है, उस भाव में दो प्रेमी जो है वो कैसा महसूस करते हैं, उस भाव को, उस भाव का आस्वादन करने के लिए, उस रस को पीने के लिए, हाँ, भगवान कृष्ण जो है ऐसी लीलाएं रचते हैं जिसमें radha रानी का विवाह कहीं और हो गया, अब इन दोनों को मिलना है तो कैसे मिलेंगे, क्या होगा। और ये बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, मेरा अधिकार नहीं है उस बारे में बोलने का, लेकिन अगर आप आचार्य के मुंह से सुने तो बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि कृष्ण कैसे उनके मिलने जाते थे। हाँ, यावट करके जगह है, ये भी एक छोटा सा गांव है यहीं ब्रजमंडल में, वहाँ पे जो है radha रानी का विवाह हुआ था, ठीक है। तो उनके घर के बाहर एक पेड़ है, कैसे कृष्ण उस पेड़ में छुप जाते थे, कैसे वहाँ से बांसुरी बजा रहे हैं, radha समझ जाती थी कि कृष्ण मिलने आए हैं। कभी कभी कृष्ण जो है वो किसी गोपी का रूप धारण करके और radha के मित्र बन के उनसे मिलने जाते थे, कभी कोई वैद्य बन के जा रहे हैं तो कभी चूड़ी बेचने जा रहे हैं। तो अलग अलग तरीके से वो radha से मिलने की कोशिश करते थे। क्या होता था, बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग, बहुत बहुत सुंदर लीलाएं हैं। आप हमारे आचार्य से उनके मुंह से सुनिए, आपको बहुत आनंद आ जाएगा। तो अगर ये परकीय भाव नहीं होता तो ये आनंद कैसे आता? हाँ, अभी हमें जस्ट सुनने में इतना मज़ा आ रहा है, आप सोचो वहाँ पे जो जो डिवोटीज़ एक्चुअली में उस लीला का पार्ट है, वहाँ पे कितना मज़ा आ रहा होगा, कृष्ण को कितना जो है परकीय भाव का आस्वादन वो लोग कर रहे होंगे। हाँ, तो हमको सिर्फ अपने मटेरियल पर्सपेक्टिव से हर चीज़ को नहीं सोचना चाहिए। जो स्पिरिचुअल वर्ल्ड है वो यहाँ से बहुत अलग है। हाँ, तो वहाँ पे हर चीज़ जो है वो भगवान को आनंद देने के लिए होती है, उनको किसी ना किसी तरह का जो भाव है वो उसको टेस्ट कर सकें, उसको चख सकें, उसलिए वहाँ पे जो है लीलाओं का आदान प्रदान किया जाता है। तो जो दूसरा, जो पहला मैंने, जो दूसरा पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ वो यह है कि radha की शादी अभिमन्यु से हुई थी और कृष्ण उनसे मिलने जाते थे क्योंकि वो पारकीय भाव का आस्वादन करना चाहते थे। ये दूसरी बात है। तीसरा पॉइंट जो है, हमारे आचार्य हमको ये भी समझाते हैं कि हम क्योंकि radha और कृष्ण को समझे ही नहीं, इसलिए हम इस तरह से सोच रहे हैं कि उनकी शादी क्यों नहीं हो रही। शादी करने के लिए कम से कम दो लोगों की जरूरत है, यहाँ पे तो एक ही जना है, radha और कृष्ण अलग अलग नहीं है। हाँ, तो एक बड़ा फेमस वर्स है ये हमारी चैतन्य चरितामृता का, हमारे आचार्य उसको कोट करते हैं, मैं यहाँ पे आपके लिए एक बार पढ़ देता हूँ।
radha पूर्ण शक्ति कृष्णा पूर्ण शक्तिमान, दुई वस्तु भेद नाही शास्त्रेर प्रमाण। radha जो है वो पूर्ण शक्ति हैं, krishna जो है वो शक्तिमान हैं। दुई वस्तु भेद नहीं, वस्तु दो हैं, ठीक है, radha krishna दिखने में अलग अलग रहे हैं लेकिन भेद नहीं, दोनों में कोई अंतर नहीं है। शास्त्र प्रमाण, सारे शास्त्र जो है इसका प्रमाण देते हैं। एक शक्ति है, एक शक्तिमान है। क्या सूरज से सूरज की किरणों को अलग किया जा सकता है? क्या आग से गर्मी को अलग किया जा सकता है? आप सोच सकते हैं कि कहीं आग जल रही है और वहां पे ना गर्मी है ना प्रकाश है, संभव है? नहीं है। वो दोनों हमेशा साथ में रहेंगे, उनको अलग नहीं कर सकते। हाँ, एक शक्ति है, एक शक्तिमान है। सूरज जो है वो शक्ति है, सूर्य की किरणें जो हैं, सूरज जो है वो शक्तिमान है और जो सूर्य की किरणें हैं वो उसकी शक्ति हैं। जो आग है वो शक्तिमान है, आग की जो गर्मी है, जो प्रकाश है वो शक्ति है। शक्ति और शक्तिमान कभी अलग अलग नहीं हो सकते। radha और krishna हमेशा से एक ही थे, एक से एक ही हैं और हमेशा एक ही रहेंगे। तो एक ही जने की आपस में शादी कैसे कराई जाए? कोई अगर एक ही जना है तो उसकी आपस में शादी कैसे होगी? हाँ, तो ये संभव नहीं है। अब आप बोलेंगे अभी थोड़ी देर पहले आपने बोले शादी हुई थी, अब आप बोल रहे हैं शादी हो नहीं सकती। देखिए, जो शादी यहाँ पे हुई अभिमन्यु के साथ, ये केवल लीला करने के लिए हुई। इसके लिए भी एक बड़ा अच्छा वर्स हमारे आचार्य हमको बताते हैं, मैंने यहाँ पहले से निकाल के रखा है। radha krishna इच्छ सदा एक ही स्वरूपा, लीला रसा आस्वादिते धरा दुई रूपा। लीला का आस्वादन करने के लिए दो रूप धरे हैं, ये साफ साफ लिखा है यहाँ पे। Radha and Krishna are one, वो एक ही हैं। Yet they have taken two form, लेकिन फिर भी उन्होंने दो अलग अलग फॉर्म ले लिए हैं। क्यों? क्योंकि वो इंजॉय कर सकें पास्ट टाइम्स को। हाँ, जैसे मैंने बोला परकीय भाव है, अलग अलग जो रस हैं उनका आस्वादन कर सकें, हाँ, उस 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 आनंद में रह सकें, उस आनंद को महसूस कर सकें। इसलिए जो एक था उसने दो रूप धर लिए हैं। हाँ, शक्ति और शक्तिमान अलग अलग हो गए हैं। अब ये दोनों आपस में लीला कर रहे हैं और आनंद ले रहे हैं। तो जो शादी करी वो हमारे लिए नहीं की, ठीक है, हमें दिखाने के लिए कि देखो शादी करना जरूरी था और नैतिकता के लिए भाई अब हमें शादी करनी चाहिए क्योंकि वरना लोग क्या कहेंगे, ऐसा नहीं है। वो तो अपने आनंद में अपनी लीला के लिए कर रहे हैं। वो तो जिन लोगों की बुद्धि बिल्कुल मटेरियल चीज़ों से बाहर निकलती नहीं, वो सोच नहीं पाते, उनको समझाने के लिए उन्होंने शादी नहीं की, ठीक है। वो तो अपनी लीला कर रहे हैं, वो तो चलो ठीक है, हम उस तरह से भी उसको समझ लेते हैं। श्रील prabhupada एक बहुत अच्छा यहाँ पे एनालॉजी देते हैं। वो कहते हैं कि जैसे अगर कोई इंसान सारा दिन सांप के बारे में सोच रहा है, उसके बाद अगर उसके हाथ में रस्सी भी दे दो ना, तो वो भी एकदम से उसको सांप लगती है, हैं? क्योंकि हम सारा दिन इस मटेरियल वर्ल्ड में रहते हैं, सारा दिन हम न्यूज़ देख रहे हैं, टीवी देख रहे हैं, मूवी देख रहे हैं, अपने आसपास की चीज़ें देख रहे हैं, पूरा टाइम हमारी जो कॉन्शियसनेस है वो इस मटेरियल वर्ल्ड में है। इसलिए जब हम स्पिरिचुअल वर्ल्ड में, जब हम भगवान radha krishna की लीलाओं को भी देखते हैं तो भी उसको इस तरीके से देखते हैं जैसे हमारे आसपास की चीज़ें हैं। वो अलग है, हमारा उनसे कोई मतलब नहीं है, वो स्पिरिचुअल वर्ल्ड है। यहाँ के रूल्स रेगुलेशन रिचुअल्स जो हैं वो स्पिरिचुअल वर्ल्ड में नहीं अप्लाई होते हैं, ठीक है। तो हमें उस तरह से नहीं सोचना है। radha और krishna एक ही हैं, एक ही जने की आपस में शादी नहीं हो सकती, सीधी सी बात।
अब चौथा पॉइंट यहाँ पे हमारे आचार्य हमको बताते हैं कि जो मैंने आपको बोला कि we should not apply material world rituals logic to the Radha and Krishna. ठीक है, ये हमें खाली, मैं पॉइंट यहाँ पे रखना चाह रहा हूँ कि खाली शादी की बात नहीं है, भगवान की और भी बहुत सारी लीलाएं हैं, हम उन सभी लीलाओं को हमें मटेरियल पर्सपेक्टिव से नहीं देखना है। हाँ, हमें अपने जो रूल्स रेगुलेशंस हैं, हम आसपास अपनी चीज़ों को जैसे रिचुअल्स देखते हैं, जैसे चीज़ें होती हैं, भगवान की लीलाओं को उस फ्रेमवर्क के साथ नहीं देखना है। हाँ, अपना दिमाग को समझा के देखना है कि हम भगवान की लीलाओं को देख रहे हैं। भगवान तो बहुत सारी लीलाएं करते हैं, गोपियों के साथ डांस करें, आप बोलोगे कि वो कैसे डांस कर लिया, इतनी सारी अलग अलग लड़कियों के साथ कैसे डांस किया, अरे भगवान ने ये जो है गोवर्धन को कैसे उठा लिया, अरे भगवान ने चोरी कैसे कर ली माखन की, अरे हजार सवाल उठ जाएंगे ऐसे तो। ऐसे नहीं होता है। भगवान की जो लीलाएं हैं वो भगवान और उनके भक्तों को आनंद देने के लिए होती हैं, वो नैतिकता से परे होती हैं, सही गलत से परे होती हैं, ट्रांसीडेंटल होती हैं। ऐसा नहीं है कि वो सही है गलत है, सही गलत का कंसेप्ट हमारे यहाँ पे, भगवान के यहाँ पे नहीं है कंसेप्ट। ठीक है, मैं सुन रहा था हमारे जो अमोघ लीला प्रभु, उन्होंने बहुत अच्छी एनालॉजी दी, मैंने लिख ली यहाँ पे शेयर करने के लिए। अमोघ लीला प्रभु बोलते हैं कि जैसे अभी गाड़ियाँ हैं, गाड़ियाँ चल रही हैं, रेड लाइट आगे आपको रुकना पड़ेगा, ग्रीन लाइट पे चलना पड़ेगा, ये रूल्स गाड़ियों के लिए हैं। ऊपर जो फ्लाइट अगर जा रही है उसके लिए कोई रूल नहीं है। ऐसा नहीं फ्लाइट को आप बोलो कि भाई रेड लाइट थी आप रुके क्यों नहीं है, उसका वो अलग है उनका रूल। वो यहाँ के धरती पे जो हमारे रेड लाइट जो भी रूल्स हैं उसको फॉलो नहीं करते हैं वो लोग कि लेफ्ट लेन है, राइट लेन है, रेड लाइट है, क्या है, इससे कोई मतलब नहीं उनका। तो वो अलग कंटेक्स्ट है, ये अलग कंटेक्स्ट है, हमें मिक्स नहीं करना चाहिए, इस बात को हमें समझना चाहिए। तो मैं इन जनरल पॉइंट ये बोलना चाह रहा हूँ कि खाली शादी ही नहीं, जब भी हम भगवान की बाकी लीलाओं को भी देखें उसको मटेरियल पर्सपेक्टिव से ना देखें। ठीक है, I hope ये पॉइंट यहाँ पे क्लियर हुआ होगा। आ, बहुत ज़्यादा लोगों के दिमाग में चीज़ रहती है कि शादी क्यों नहीं, शादी क्यों नहीं, शादी क्यों नहीं। मतलब भगवान का नाम लेने में कितना आनंद है, भगवान का नाम लेने से किस तरीके से शुद्धिकरण होता है, उसमें इंटरेस्ट नहीं है। शादी क्यों नहीं हुई पहले ये बताओ हमको। <laughs> harekrishna. तो I hope ये पॉइंट यहाँ पे क्लियर करा होगा। harekrishna.